मैं लदाख में हूँ और आप देख रहे हैं सिंदु नदी को बहते हुए यहां और वो जो पहाडियां हैं उनके पीछे नोबरा और चांगतां के वो इलाके हैं जहां पर ये तनाव बढ़ता जा रहा है हजारों सैनिक वहां ले जाए जा चुके हैं सुनने में आया है चीनी वायू सेना के जहाज भी वहां तैनाद किये गए हैं और एक गंटे पहले भारतिय वायू सेना के जहाज भी मेरे उपर मंड़ा रहे थे सामान निता जब सीमा पर तनाव होता है तो हम आप जैसे नागरिक ये सोचकर सो जाते हैं रात को कि सैनिक इसका जवाब दे देंगे मगर मैं आज आप लोगों को ये जरूरी बात बताना चाहता हूँ कि इस बार सिर्फ सैनिक जवाब नहीं दोतरपा जवाब हो और उसमें नागरिक जवाब भी हो तो आप जैसे नागरिक दिल्ली, मुंबई और बैंगलोर और अनेक शहरों से क्या कर सकते हैं इसमें ये समझने के लिए पहले हमें समझनी होगी चीन की ये हरकत और वो ऐसा क्यों कर रहा है आपने देखा होगा कि ये सिर्फ भारत के साथ नहीं हो रहा है बलकि पिछले कई हफतों से चीन ये दक्षिन चीनी सागर में वियतनाम, ताइवान और अब हॉंग कॉंग के साथ भी छेड़ खानी कर रहा है और मेरा ये विशलेशन है कि वो ये सब किसी देश के साथ दुश्मनी के वज़े से ज्यादा अपने अंदर की समस्याओं को सुलजाने के लिए कर रहा है आज चीन को सबसे बड़ा डर है तो अपने जंता से डर है उनकी 140 करोड की आबादी जो की एक बंदवा मजदूर की तरह बिना मानवादिकारों के चीनी तानाशा सरकार के लिए काम करते हैं और उसे धनी बनाते हैं जब वो नाराज हो जाए तो फिर एक करांती की सी परिस्तिती बन पड़ती है और इस से चीन बहुत डरता है आज कोरोना के प्रकोप के बाद चीन में फैक्टरियां बंद हैं एक्सपोर्ट्स बंद हैं और बेरोजगारी 20% तक बढ़ चुकी है लोग बहुत नाराज हैं क प्रांती हो सकती है तख्ता पलट हो सकता है इसलिए चीन पडोसियों से दुश्मनी करके अपनी जनता को अपने साथ जोडने में लगा हुआ है और ये पहली बार नहीं कर रहा है 1962 में जब भारत के साथ जंग की तो वो जंग भी उसने अपने जनता को संभालने के लिए की थी तब चार साल का आकाल और भुख मरी हुई थी और इससे द्यान हटाने के लिए ये जंग की थी चीन के लिए अपनी जीडीपी और जो खुशाली है उसे बढ़ाते रहना बहुत ही जरूरी है और जिस दिन जीडीपी गट जाए वहां की जनता करांती के लिए तयार है मैं तो कहता हूँ कि इस बार भारत की बुलिट पावर से भी ज्यादा वॉलिट पावर काम आएगी जो नागरिक पैसा खरचते हैं चीन के सामान को खरीदने में जरा सोचिए हम आप भारतिय उद्योक को मार कर चीन से मूर्तियों से कपड़ों तक हर साल पांच लाख करोड के सामान खरीदते हैं और फिर ये पैसा आगे जाकर हमारे सीमा पर हत्यार और बंदूप बनकर हमारे सैनकों के मौत का कारण बन सकती हैं तो इसलिए अगर हमारे देश के 130 करोड लोग और 3 करोड जो भारतिय बाहर के देशों में हैं सब मिलकर भारत में और बलकि दुनिया भर में एक बॉयकॉट मेड इन चाइना मूव्मेंट या अभियान शुरू करते हैं तो आज दुनिया बर में चीन के परती रोश है हो सकता है कि सारी दुनिया साथ आए और इतने बड़े स्तर पर चीनी व्यापार का बॉयकॉट हो कि चीन को जिसका सबसे बड़ा डर था वही हो यानि कि उसकी आर्थ व्यवस्ता डगमगाए और उसके जनता रोश में आए विरोध और तखता पलट और अगर हम ऐसा नहीं करते हैं तो कितनी बदनसीबी की बात होगी भारत के लिए जरा सोचिए एक तरफ हमारे सेना सीमा पर जंग लड़ रही होगी और दूसरी तरफ हम आप चीनी सामान मोबाइल से लेके कंप्यूटर कपड़ों से लेके खिलोनों को खरीद कर उनकी सेना को पैसा बेज रहे होंगे चीन की सेना को ये तो हुई हार्डवेर की बात दूसरी तरफ हमारी युवा चीनी सौफ्टवेर अप्स गेम्स जैसे टिक टॉक चैरिट इन सब में मस्त उन्हें दूसरी तरफ से करोडों करोडों का पैसा बेज रहे होंगे तो इसलिए बहुत जरूरी है कि हम एक नागरिक जवाब जरूर दें और इसे एक अभियान बनाएं ग्लोबल मुव्मेंट की तरह ये बाइकोट मेड इन चाइना का जो अभियान है वो बारत के लिए भी एक वरदान साबित होगी जैसा कि हमारे प्रदान मंत्री ने एक विजन हमें दिया था स्वाव लंबन का सेल्फ रिलाइंस वो तब हो सकता है जब हमारी अपने उद्योग फले फूले हैं और जब हम बाइकट करते हैं इन सामान का तो अपने देश के उद्योग का उत्पाद का हम प्रियोग करेंग और उस से मजदूरों को रोजगारी मिलेगी और सारा देश खुशाल होगा बजट होगा कि हम और अच्छी तरह से टकर ले सकें सीमा पर भी तो इसके लिए मैं आप लोगों से अपील करता हूँ कि जहां तक एप्स और सॉफ्टवेर की बात है तो हमारे युआउं को एक ह रफते में उन्हें अनिंस्टॉल करना चाहिए बाइकाट मेड इन चाइना सॉफ्टवेर इन वीक और हाड़वेर इन येर क्योंकि साजो सामान के लिए वक्त लगेगा हमारे अपने देश से और बाहर से विकल्प निकलने तक तो उसे हम एक साल के अंदर कर सकते हैं तो य हमारी जो मीडिया है वो जनता तक देश के कोने कोने तक पहुंचाए और जैसे ही इसका असर दिखने लगेगा इंटरनेट से एप्स लाखों में करोडों में अनिंस्टॉल होंगे तो चीन को संदेश साफ जाएगा और यही एक तरीका उसे मेज पर पहुंचा सकती है जहा आते जाते मैं यह बता दू कि मैं क्या करने जा रहा हूं इस फोन पर जो भी चीनी एप से उन्हें तो मैं एक हफते में हटा रहा हूं बलकि यह फोन जो की चीन में बना है इसे भी मैं एक हफते में अपनी जिन्दगी से अलग कर रहा हूं और एक साल के अंदर हर वो चीज जिस पे Made in China लिखा है उसे जिन्दगी से निकालने जा रहा हूँ हमें चीन से चीनी लोगों से कोई समस्या नहीं है चीनी सरकार और उनकी रवईयों से समस्या है जब तक चीन में परिवर्तन ना हो हमें ऐसा करना होगा और आप लोगों से मैं अपील करता हूँ कि आप अपने शहर में अपने महले में ऐसे इवेंट्स करें जहां लोग पर तिग्याएं करें कि चीनी सामान का बहिशकार करें जब तक चीन में परिवर्तन ना हो और मैं सालों से कहता रहा हूँ कि 21 सदी में देश के लिए जान देने की नहीं बलकि जिन्दगी देने की जरूरत है लदाक्त में बढ़ते हुए ये देश के लिए जान देने का कारूबार बहुत देखा और जहां एक तरफ मैं सलाम करता हूँ उन लोगों को जिनोंने देश के लिए जान दिया मगर इस 21 सदी में मेरा खयाल है कि देश के लिए जान देने की नहीं जिन्दगी देने की जरूरत है तो आप भी निबाईएगा अपना रोल जैहिन